खेरागढ़ के अटा गांव में उद्यान विभाग ने 80 लाख रुपए की लागत से हाईटेक नर्सरी बनाई है। नर्सरी में इजरायली तकनीक से पौध तैयार हो रही है। किसानों को नर्सरी से एक पौध मात्र एक रुपए में मिलेगा। यहां से किसान फल और फूल का पौधा आसानी से कम कीमत में खरीद सकते हैं। आगरा में हाईटेक नर्सरी से किसानों को 12 महीने सब्जियों की पौध उपलब्ध कराई जाएगी। उद्यान विभाग के माध्यम से नर्सरी में 5 लाख पौध तैयार कराए जाएंगे और किसानों को दिए जाएंगे। इजरायली तकनीक के माध्यम से उद्यान विभाग पौध तैयार कर रहा है।
देखिए, हमारे उद्यान विभाग द्वारा एक हाईटेक नर्सरी अटा में स्थापित की जा रही है, जिसमें करीब सेवेंटी परसेंट कार्य पूर्ण हो गया है और उसका सत्यापन भी हो गया है। बहुत जल्द करीब लगभग दो महीने में ये पूरी कंप्लीट हो जाएगी और, और विभाग को हैंड ओवर हो जाएगी। इसमें जो है स्वयं सहायता समूह जो है वो काम करेंगे एटी और ट्वेंटी की रेशियो में, एटी परसेंट स्वयं सहायता समूह और ट्वेंटी परसेंट Horticulture Department. इसमें Horticulture Department का टेक्निकल नो how रहेगा और स्वयं सहायता समूह इसको वर्कआउट करेंगे। इसमें क्या है कि जो भी किसान अपना हाइब्रिड बीज उत्पा की पौध उत्पादन करना चाहता है वो हमारे यहाँ करा सकते हैं।
हाईटेक नर्सरी में किसान अपनी पसंद के बीज की पौध भी तैयार कर सकते हैं। किसानों से पौध तैयार कराने में जो भी लागत आएगी सिर्फ वही ली जाएगी। किसान अपना बीज खुद लाता है तो उसे केवल एक रुपए में ही पौध दे दी जाएगी। अगर नहीं लाता है तो किसानों को नर्सरी में तैयार हुई पौध को दो रुपए में एक पौध दी जाएगी।
हर किसान की अपनी अलग चॉइस होती है और हर एक आ, मतलब हर क्षेत्र के किसान की जो सॉइल होती है उसके अकॉर्डिंग अलग अलग चीज़ों का वो उत्पादन भी करता है कि कहीं शिमला मिर्च अच्छी हो रही है, कहीं पे आपका टमाटर अच्छा हो रहा है, कहीं मिर्च अच्छी हो रही है, तो उसके अकॉर्डिंग और और वैरायटी भी किसान की चॉइस की रहती है। तो किसान अगर अपना खुद का बीज लेके आएंगे तो उनके बीज का उत्पा उनके बीज का पौध में उत्पादन करके विभाग उनको उपलब्ध मतलब समूह और विभाग उनको उपलब्ध कराएंगे। ऐसी स्थिति में जो समूह है उनसे एक रुपया प्रति पौधा चार्ज करेगा और अगर जो समूह उसमें हम लोग उत्पादन विभाग उत्पादन करेगा उसको क्रय करेंगे तो ऐसी स्थिति में दो रुपया प्रति पौधा चार्ज रहेगा, क्योंकि आ, सभी लोग जानते हैं जो हाइब्रिड बीज होते हैं वो काफ़ी महंगे होते हैं।
जिला उद्यान अधिकारी अनीता सिंह ने बताया कि हाईटेक नर्सरी में तैयार हुई पौध से किसानों को दुगना लाभ मिलेगा। हाईटेक नर्सरी में उच्च किस्म के बीज को तैयार किया जाता है। साथ ही बताया कि जनपद के सभी किसानों को हाईटेक नर्सरी से तैयार हुई पौध से खेती करनी चाहिए। SEA NEWS के लिए लाखन सिंह की रिपोर्ट।